सब्सक्राइब करें एके इंडिया योटूब चैनल को साथी साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक अब्डेट मिलते रहे और हमारे दूसरे चैनल टेक सर्जी को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दावा लीजिए ताकि आपको हर एक टेक्नोलिस समंदित खबरे मिलती रहे स्वागत दोस्तों आप सभी का एके इंडिया यूटूब चैनल में दोस्तों ये है सेट 22 बिहार पुलिस कॉंस्टेबल एक्जाम 2019-20 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेस्टन्स दोस्तों अगर आप इस PDF को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमें जॉइन कर सकते हैं टेलिग्राम ग्रूप में और साथ ही दोस्तों www.akindiajob.com की ओफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके भी आप इस PDF को देख सकते हैं दोस्तों अभी तक आपने हमें सस्क्राइब नहीं किया है यूटूब पे तो सस्क्राइब कर लीजे और नीचे एक छोटा सा बेल आइकन आएगा उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और दोस्तों फॉलो नहीं किया है खबरी पे तो फॉलो कर लीजे क्योंकि खबरी पे मैंने बताया है कि बिहार पुलिस की वेकेंसी कब तक आने वाली है साथी दोस्तों टेलिग्राम ग्रूप में भी आप हमें जॉइन कर सकते हैं यहाँ पर आप सभी को सारे study materials फ्री में provide कराये जाते हैं तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों आज का first question है निमलिखित में से किसका उप्योग करके web pages का निर्मान किया जाता है option A, HTTP, option B, SMTP, option C, HTML और option D, SGML दोस्तों इसका सही जवाब है option C, HTML जैसा कि हम जानते हैं HTML यानि hypertext markup language है या एक ऐसी language भासा है जिसमें web pages को लिखने के लिए प्रियोग की जाती है और जो भी आप किसी भी website पर देखते हैं वह HTML में लिखा गया होता है हम आपको बता दें कि 1989 में टीम बर्नस ली ने या HTML बनाया था दोस्तों second question है सिस्मो मीटर का किसके द्वारा अविशकार किया गया था option A, Alexander Pass, option B, Luigi Palmieri, option C, Alexey Pesdov, और option D, Ransom Ellie Olds दोस्तों अगर आप सभी को इसका सही जबाब पता है तो आप हमें comment section में भी बता सकते हैं इसका सही जबाब है option B, Luigi Palmieri तो देखो दोस्तों, Luigi Palmieri जो थे वो भौतिक विद और मौसम विग्यानी थे Luigi Palmieri के द्वारा 1855 इस्वी में सिस्मोग्राफ का अविशकार किया गया और हम आपको बता दें कि सिस्मोग्राफ एक भुकम्प मापी यंत्र है इसे सिस्मोमेटर भी कहते हैं third question है निमलिकित में से किसकी कमी के कारण रग्त का थक्का नहीं जमता option A vitamin C, option B vitamin K, option C vitamin E, option D vitamin B12 दोस्तों इसका सही जबाब है option B vitamin K तो vitamin K का रशाइनिक नाम है philocuinone vitamin K की कमी के कारण ही रग्त का थक्का नहीं जमता है और रग्त का बहाव नहीं रुखता है दोस्तों आपको बता दे कि vitamin K की सहायता से लीवर में लक्त प्राजमा यानि प्रोथों बीम तथा fibrovinogen का निर्मान होता है जिससे 2-5 मिनट में रग्त का थक्का जमता है दोस्तों fourth question है पेडों में उर्जा उत्पन करने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जा सकता है और option D वास्पी करन दोस्तों इसका सही जवाब है option C प्रकाश न्सलेशन तो पेडों में उर्जा उत्पादन थम्माने तब प्रकाश न्सलेशन के माधम से होता है तो पेडों में उर्जा उत्पन करने की प्रक्रिया को प्रकाश न्सलेशन कहते हैं दोस्तों, फिफ्ट क्वेशन है, किस वाइरस के कारण चेचक होती है? ओप्षन A, रुबेला वाइरस, ओप्षन B, वेरिसियेला जोस्टर वाइरस, ओप्षन C, रेबिज, और ओप्षन D, वेरियोला वाइरस दोस्तो इस question का सही जवाब है Varicella joster virus Varicella joster virus यानी चेचक यानी chicken pox virus के कारण होने वाली एक संक्रमक विमारी होती है यानी यह विमारी आसानी से एक वैक्ति से दूसरे वैक्ति में फैलती है इससे बचाओ के लिए वैली सेला वैक्सीन या 50 का लगवाय जाता है दोस्तो 6 question है निमलिखित में से कौन सी उस्मागराही अभिक्रिया है option A स्वशन, option B ज्वलन, option C पसीना निकलना और option D प्राक्टितिक गैसों का जलना दोस्तो अगर आप सभी को इसका सही जबाब पता है तो आप हमें comment section में बता सकते हैं दोस्तो इस question का सही जबाब है option C यानि पसीना निकलना तो पसीना निकलना उस्मागराही अभिक्रिया है इसे इंडो थर्मिक भी कहते हैं तो देखो दोस्तो उसमा ग्राही अभिक्रिया का अर्थ होता है एक ऐसी रसानी कभिक्रिया जो उसमिय उर्जा का सोसन करती हो 7. दूट को दही में बदलने में उप्योग किये जाने वाले उत्प्रेरक का नाम बताईए ओप्सन A. पेपसीन, ओप्सन B. इन्वर्टेज, ओप्सन C. लैक्टेज और ओप्सन D. डायस्टेज दोस्तो इस क्वेशन का सही जबाब है लैक्टेज लैक्टेज दूट से दही बनाने में लैक्टेज नामक उत्प्रेरक का उप्योग किया जाता है दूद अर्दही दोनों में ही लैक्टिक इसिड होता है लैक्टो बैसिलस नामक बैक्टिरिया दूद में मौजूद लैक्टोस को लैक्टिक इसिड में बदल देती है दोस्तो एट क्वेशन है बीबी का मकबरा किसके द्वारा बनाए गया था? ऑप्षन A हुमाईू, ऑप्षन B आजमसा, ऑप्षन C बाबर और ऑप्षन D अरंग जेब दोस्तो इसक्वेशन का सही जबाब है ऐप्षन D अरंग जेब दोस्तो बीबी का मकबरा मुगलबाच्सा अरंग जेब के द्वारा बनाए गया था यह मपगरा महाराष्ट की औरंगाबाद में इस्थित है और हम आपको बता दे कि इसका निर्मान 1685 से 1707 में हुआ था दोस्तो नाइन्थ क्वेशन है बोडो भासा मुख्य रूप से किस राज में बोली जाती है इसका सही जबाब है ओप्सन ए असम बोडो भासा जो है चीनी तिबती समूख के भासा है जो असम के बोडो में बोली जाती है और नेपाल और बांगला देश में रहने वाले लोग भी इसे बोलते हैं दोस्तों 10 विदेशी संदर मुद्रा के मूल्य के घटाओ को क्या कहा जाता है ओप्सन ए अ मूल्यन ओप्सन भी पूर्ण मूल्यांकन ओप्सन सी कम मूल्यांकन और ओप्सन डी रिनात्मक मूल्यांकन दोस्तों इसका सही जबाब है Option A, Aumulian विदेशी संदर मुद्रा यानी FRC यानी Foreign Reference Currency की तुलना में जब देश की मुद्रा के मुल्य में कमी की जाती है तो इस प्रक्रिया को Aumulian कहते हैं और दोस्तों हम आपको बता दे कि भारती रूपे का Aumulian अमेरिकी डॉलर के रूप में किया जाता है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और इसे शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और हाँ दोस्तों आप अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आपने कितने क्वेशन सही किये और चैनल पर पहली बार आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में तब तक के लिए बब बाई